आदिपूरुष पर फिर भड़के मुकेश खंडा बोले पूरी टीम को जिन्दा जला देना चाहिए इस फिल्म की बूरी टीम को 50 डिगरी पर जिन्दा जला देना चाहिए मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये अपने आपको डिफेंड क्यूं कर रहे है आप ऐसी फिल्म बना कर ये नहीं कह सकते कि हमारी फिल्म का विरोध मत करो वही मनोज मुंतशीर के एक्स्प्लेनेशन पर बात करते हुए मुकेश खन्ना और बुरी तरह भड़ा गए वे बोले कहते हैं मनोज मुंतशीर बहुत बड़ा राइटर है पर उनकी बचकानी बाते सुनकर मुझे बहुत बुरा लग रहा है मुझे लगा था कि जब इस फिल्म को पूरा हिंदुस्तान क्रिटिसाइज करेगा तो ये मूँ छुपाएंगे और ये बोल रहे हैं कि वालमीकी, तुलसिदास और रामनन सागर जी के बाद ये रमायन का मेरा वर्जन है अरे भाई तुम हो कौन, आप क्या वालमीकी के उपर हो, जो बच्चों को बोलेगे कि पूरानी बाते भूल जाओ, मैं जो बता रहा हूँ वो ही सही है मुकेश के इस बयान पर कई यूजर्स ने सोशल मीडिया पर प्रतिक्रिया दी है एक शक्स ने ट्विट करके कहा, मुकेश खन्ना जैसे लोगों को इस देश में बिलकुल नहीं रहना चाहिए, हर रोज ये व्यक्ति मारने काटने की बात करता है फिल्म बुरी है, गलत है, जो भी है, बगर ये भद्दी भाशाओं के लिए आजकल मशूर है इस व्यक्ति की सोच जहां नहीं मैच होती, महां ये बेकार बाते ही करता है पता नहीं कैसी ये लोगों के बीश रहता होगा एक और ने लिखा, बेहत दुर्भागे पूर्ण बयान, मुकेश जी, व्यक्ति का विरोज सही है पर ये कहना ठीक नहीं है एक और ने लिखा, शक्तिमान तो भड़क रहा है, संभालो कोई इन है एक और शक्स ने मुकेश खन्ना के इस तरह के बयान पर कहा मुकेश खन्ना का मांसिक संतूलन बिगड़ गया है, ये बोलने से पहले सोचता भी नहीं, ये क्या बोल रहा है ये हिंसा के लिए उक्सा रहा है, इस पर केस दर्ज होने चाहिए शायद इस पाखंडी को मालूम नहीं, ये तालिबान नहीं भारत है, जो किसी धर्म से नहीं भारत के सम्विधान से चलता है आपको बता दे से पहले मुकेश खन्ना ने राइटर मनोज मुंतशीर को बुद्धी जीवी राइटर कहते हुए कहा था कि उन्होंने तो रवायन को कलियूग में बदल दिया है मुकेश के लावा अब तक कई और एक्टर्स भी इस फिल्म को लेकर कड़ी आपत्ती जता चुके है आपकी क्या राए है कॉमेंट में ज़रूर बताए हमारी चैनल को सर्ब्सक्राइब करें बैल आइकन बटन ज़रू प्रेस करें ताकि बॉल्लूट गलियारों से जुड़ी हर अपडेट आप तक पहुँचती रहे